जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। सोशल मीडिया की इस दुनिया में जहां पर ट्विटर जैसे बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म तक की बोली लग जा रही हो, वहां पर एक मूवी की भला ही क्या ही बिसात है। पिछले काफ़ी समय से जब से Laal Singh Chaddha रिलीज हुई तब से ही लगातार नेटफ्लिक्स और Laal Singh Chaddha के आमने सामने आने की बातें लगातार सामने आती ही रहती हैं कि इस मूवी में ऐसा हुआ, इस मूवी में वैसा हुआ, नेटफ्लिक्स का डील हुई, नेटफ्लिक्स का डील कैंसिल हुई, तरह तरह की बातें सामने आती हैं। पहले बातें आ रही थी भाई डेढ़ सौ करोड़ में इस मूवी की डील की जानी है, फिर बात सामने आई कि भाई नेटफ्लिक्स मूवी के फ्लॉप होने के बाद अब इतने ज़्यादा पैसे देने को तैयार नहीं है, फिर पता चला कि भैया नेटफ्लिक्स जो है अब साइड हो रहा है, फिर पता चला कि नहीं वूट को इसको एक सौ पच्चीस करोड़ में दिया जा रहा है। लेकिन अब एक बार फिर से नेटफ्लिक्स की बात आ रही है। जिन लोगों को नहीं पता कि नेटफ्लिक्स की बात बार बार क्यों आ रही है, तो मैं उनको जानकारी के लिए बता दूं कि नेटफ्लिक्स एक ऐसा ओटीटी प्लेटफॉर्म है जिसकी पहुंच कई सारे देशों में है। ऐसे में अगर कोई मूवी इस प्लेटफॉर्म पर रिलीज होती है, जैसे कि स्क्विड गेम्स नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुआ था, तो कहीं ना कहीं स्क्विड गेम्स के लोकप्रिय होने के पीछे एक बड़ा कारण नेटफ्लिक्स भी था, क्योंकि नेटफ्लिक्स की रीच इतनी ज़्यादा है और अलग-अलग भाषाओं में उसको डब करता है कि वो अलग-अलग भाषाओं तक अपने इस पूरे शो को पहुंचा पाया था। और वही चीज़ आमिर खान भी चाहते हैं कि उनकी मूवी भले ही थिएटर में फ्लॉप हो गई हो, लेकिन उनकी मूवी नेटफ्लिक्स के थ्रू ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और अब इसी को लेकर एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। नेटफ्लिक्स ने भारत में अपने हिंदी दर्शकों को अगले एक साल तक भरपूर मनोरंजन के लिए अपनी नई दस ओरिजिनल फिल्मों का ऐलान सोमवार को यहाँ मुंबई में किया। कार्यक्रम की चौंकाने वाली बात रही, इस दौरान नेटफ्लिक्स ओरिजिनल के रूप में बन रही निर्देशक सुजॉय घोष की film devotion of suspect X की लीड कलाकार करीना कपूर का ऐन मौके पर कार्यक्रम में ना आना। तयशुदा कार्यक्रम के मुताबिक नेटफ्लिक्स के इस फिल्म्स डे का समापन करीना कपूर के आगमन से ही होना था, लेकिन करीना की हालिया रिलीज फिल्म Laal Singh Chaddha को लेकर सोशल मीडिया पर बन रहे एक नेगेटिव माहौल को देखते हुए ये कार्यक्रम नहीं हुआ। और वहीं से शुरू हुई तफ्तीश से पता चला कि नेटफ्लिक्स ने न सिर्फ Laal Singh Chaddha के ओटीटी अधिकार खरीद लिए हैं, बल्कि इसकी रिलीज डेट भी फाइनल कर दी गई है। फिल्म Laal Singh Chaddha दरअसल आमिर खान और करीना कपूर खान की तलाश और थ्री इडियट्स के बाद साथ में तीसरी फिल्म थी। दोनों के किरदारों की प्रेम कहानी इस फिल्म के सिनेमाघरों में रिलीज से पहले सोशल मीडिया पर इसका जमकर विरोध हुआ था। फिल्म से पहले आमिर खान की एक बेतरतीब सी बुलाई गई प्रेस कॉन्फ्रेंस में आमिर के दिए गए बयान के बाद तो लोगों ने उन्हें खूब ट्रोल भी किया और तमाम कोशिशों के बाद भी हालात संभल नहीं सके। कई सिनेमाघरों में तो एक खास संगठन के लोग माइक लेकर लोगों पर फिल्म Laal Singh Chaddha का टिकट ना खरीदने के लिए दबाव बनाते हुए देखे गए। अब देखिए, इसी फिल्म को लेकर हर रोज तरह तरह की खबरें सामने आती हैं। फिल्म को बनाने वाली कंपनी वायाकॉम 18 का कहना है कि फिल्म को लेकर उसे कोई आर्थिक नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन फुटकर गणित के शौकीनों ने इसके अलग-अलग हिस्सों की कमाई को लेकर इसे पहले दिन से ही फ्लॉप घोषित कर दिया। उधर टीवी पर विज्ञापन चलाने वाली एजेंसियों के पास इस फिल्म के टीवी प्रीमियर की तारीख पता करने के लिए अभी से फोन शुरू आना शुरू हो गए और लोगों ने इसके लिए स्पॉट बुकिंग का वायदा कारोबार भी करना शुरू कर दिया है।
लेकिन फिल्म Laal Singh Chaddha को सिनेमाघरों के बाद सबसे पहले ओटीटी पर देखने का मौका नेटफ्लिक्स के ग्राहकों को मिलेगा। फिल्म का सौदा पक्का हो चुका है और इसी के बाद नेटफ्लिक्स ने दिवाली वाले हफ्ते में पहले से निर्धारित फिल्मों की रिलीज डेट आगे खिसकानी शुरू कर दी है। जी हाँ, फिल्म Laal Singh Chaddha का ओटीटी प्रीमियर दिवाली पर होने जा रहा है और नेटफ्लिक्स को उम्मीद है कि ये फिल्म पूरी दुनिया में गैर अंग्रेजी फिल्मों को देखे जाने का भी एक नया रिकॉर्ड बनाएगी। आमिर खान और करीना कपूर खान स्टारर फिल्म Laal Singh Chaddha का निर्देशन अद्वैत चंदन ने किया है और इसमें उन्नीस सौ चौरासी के सिख दंगों से लेकर अब तक के बदलते हुए हालातों के बीच Laal Singh Chaddha और रूपा कौर की प्रेम कहानी दिखाई गई। दोनों बचपन में मिलते हैं और फिर अपनी अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए अलग अलग रास्तों पर चले जाते हैं। किस्मत दोनों को फिर साथ लाती है, लेकिन अब हालात बदतर हो चुके हैं। फिल्म ने इस साल विदेश में रिलीज हुई हिंदी फिल्मों में सबसे ज़्यादा कलेक्शन करने का रिकॉर्ड बनाया है और नेटफ्लिक्स को लगता है कि ओटीटी पर भी ये फिल्म भारत से ज़्यादा विदेशों में देखी जाएगी और यही एक कारण है कि नेटफ्लिक्स इसमें अभी भी इंटरेस्टेड है। और वैसे भी आमिर खान की यूएसपी देखिए थोड़ी बहुत तो है ही, तो ऐसे में नेटफ्लिक्स को मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कोई बड़ा घाटा होगा, बशर्ते उसने बहुत बड़ा सौदा ना किया। मेरे सुनने फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।